दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के chief economic advisor उन्होंने एक डॉक्यूमेंट शेयर किया है, Indian economy a review, जिसके अंतर्गत उन्होंने ये दावा दिया है कि भारत 2030 तक 60 ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हो जाएगा। इतना ही नहीं दोस्तों, अगले तीन वर्षों में हम 5 ट्रिलियन इकोनॉमी का आंकड़ा भी पार कर जाएंगे और थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएंगे। दोस्तों, ये सपना जो हम कब से देख रहे हैं ये पूरा होने वाला है, लेकिन अभी भी चार चुनौतियां हैं जिनको हमें मात देना होगा, तभी हम ये ड्रीम पूरा कर पाएंगे। और सपना तो और भी खैर आगे का बहुत अधिक है, 2047 तक हमें डेवलप्ड इकोनॉमी भी बनना है। तो यहाँ पर दोस्तों आइए इस न्यूज़ को सबसे पहले देखते हैं। आप देख सकते हैं काफी ज्यादा इसे कवर किया जा रहा है। तो क्या है इसमें पूरा का पूरी क्या कहानी है, आइए एक एक करके देखते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता देता हूं, Indian economy review अगर आप देखें तो ये डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स ने ये चौहत्तर पेज का डॉक्यूमेंट निकाला है। इसको chief economic adviser Anantha Nageswaran ji ने लिखा निकाला है। जाहिर सी बात है अकेले नहीं, इनकी एक टीम है इकोनॉमिस्ट की जिसके साथ ये मिलके इसको लिखे हैं। तो दोस्तों इस डॉक्यूमेंट की अगर आप बात करें तो इसमें पिछले दस सालों में भारत की क्या जर्नी रही है उसकी पूरी कहानी यहाँ पर चर्चा उसकी की गई है कि हमने क्या रिफॉर्म्स किए, किस प्रकार से इंप्रूवमेंट किया और आने वाले दिनों में क्या-क्या चैलेंजेस हो सकते हैं। तो दोस्तों क्या है इस डॉक्यूमेंट में, आइए हम देखेंगे, पर उससे पहले आगे बढ़े आप सभी से अनुरोध है जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने मित्रों के साथ शेयर कर दें और bharat samvad चैनल को अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए। तो दोस्तों प्रोजेक्शन क्या है, उनका कहना है कि देखिए भारत एक बड़ी ही रेजिलिएंट इकोनॉमी है। रेजिलिएंट यानी कि आसानी से इसको झकझोर नहीं सकते। उनका कहना है कि देखिए पैंडेमिक हुआ, कोविड की बात हो रही है, उसके बाद Indian economy में भी कॉन्ट्रैक्शन आया 2021 में। उसके बाद अगर आप देखें तो हम बैक टू बैक पिछले दो सालों से सेवन परसेंट प्लस का ग्रोथ अचीव कर रहे हैं और फाइनेंशियल ईयर 2024 में भी हम सेवन परसेंट प्लस का ही ग्रोथ मोर और लेस अचीव करने वाले हैं। chief economic advisor का कहना है कि देखिए 2025 में भी अगर आप देखें तो लगभग यही रहने वाला है, सेवन परसेंट का ही ग्रोथ आप उम्मीद कर सकते हैं। उनका कहना है देखिए सेवन परसेंट आप हो सकता है कहेंगे अरे पहले तो हम नौ परसेंट पे भी ग्रो किए हैं। उनका यही कहना है कि देखिए वो अलग बात है कि आप आठ नौ प्रतिशत पे ग्रो करें जब दुनिया चार परसेंट पे ग्रो कर रही हो, तो वो टोटली एक अलग बात है। लेकिन अब जब हम सेवन परसेंट पे ग्रो कर रहे हैं, ये तब का वक्त है जब दुनिया दो परसेंट पे भी ग्रो करने के लिए स्ट्रगल कर रही है। ये बता रहा है कि Indian economy कितना रेजिलिएंट है। और उनका कहना है कि जिस ट्रैक पे हम चल रहे हैं उसके अनुसार 2027 तक पांच ट्रिलियन इकोनॉमी हम बन जाएंगे और 2030 तक साठ ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी हमको बन जाना चाहिए। दोस्तों उनका कहना है कि ये जो ग्रोथ इंजन है भारत की, जो भारत को इतना रेजिलिएंट बनाती है, वो दो मुख्य इंजन है। पहला है प्राइवेट कंजम्पशन।
जो आपके मेरे जैसे लोग कंज्यूम कर रहे हैं। दूसरा है investment. Private final consumption expenditure की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हैं दोस्तों, जो कोविड आया है, कोविड के बाद से बहुत बड़ा इंक्रीज आप देखोगे हर साल। आप देख सकते हैं यहाँ पे प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर का डेटा है, ये बारह दो हज़ार बारह के छप्पन परसेंट पे था, 2019 आते आते आप देख सकते हैं 58% के करीब था, लेकिन उसके बाद से आप देखें तो 60% का आंकड़ा ये आसानी से पार करता हुआ दिख रहा है। तो प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन के जो इंक्रीज हुआ है उस वजह से अगर आप देखें तो जो एक्सटर्नल चैलेंजेस हमको देखने मिल रहा है, जैसे कि यूक्रेन में युद्ध हो रहा है, जियोपॉलिटिकल शॉक है, इसराइल हमास वॉर हो रहा है, वैसे ही अगर आप देखें तो मॉनेटरी टाइटनिंग हो रही है यूएस में, कहीं ना कहीं जो इंटरेस्ट रेट है पिछले कई सालों में इतना हाई इंटरेस्ट रेट नहीं देखा गया था, इजी मनी नहीं है, उसके बाद भी हम ग्रो कर रहे हैं, ग्लोबल डिमांड नहीं है। ऐसा नहीं है कि यूएस इकोनॉमी बहुत तेजी से ग्रो कर रही हो कि उसको हम सामान एक्सपोर्ट कर सकें, यूरोप को सामान एक्सपोर्ट कर सकें, वैसा भी नहीं है। उसके बाद भी अगर हम ग्रो कर रहे हैं क्योंकि आपके मेरे जैसे लोग चीजों को कंज्यूम कर रहे हैं, जाहिर सी बात है इसमें काफी ज्यादा गवर्नमेंट के सब्सिडीज का भी रोल है। जो लाभार्थी वर्ग है उसको लोन दिया गया है, एमएसएमईज हैं उसको भी लोन दिया गया है, लोग डायरेक्टली डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर का भी फायदा उठा रहे हैं। उस सभी वजह से प्राइवेट फाइनल कंजम्पशन एक्सपेंडिचर काफी ज्यादा बढ़ा है। इसके सिवा गवर्नमेंट कह रही है कि देखिए जो इंफ्रास्ट्रक्चर में भी इन्वेस्टमेंट हुआ है, फिर वो फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर हो, कहीं रेलवे लाइन, कहीं रोड्स, कहीं ब्रिजेस, तो कोई डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर दूर दूर तक, गांव गांव तक ऑप्टिकल फाइबर नेटवर्क बिछ रहा है, उस वजह से भी अगर आप देखें तो काफी ज्यादा जो डिजिटल इकोनॉमी है वो भी मजबूत हो रही है, मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी मजबूत हो रही है और इस वजह से भी भारत ग्रो कर रहा है। लेकिन इस ग्रोथ में अगर आप देखें तो चार चैलेंजेस हैं। आइए एक एक करके वो चैलेंजेस क्या है जो chief economic advisor साहब ने आइडेंटिफाई की है, आपको मैं एक एक करके बताता हूं। पहला उनका कहना है कि देखिए भाई, एंड ऑफ द डे ये एक ग्लोबल इकोनॉमी है। इंडिया का जो ग्रोथ आउटलुक है वो सिर्फ डोमेस्टिक परफॉर्मेंस पर निर्धारित नहीं है, लेकिन ग्लोबल डेवलपमेंट का भी इस पर असर पड़ता है। आज जिस प्रकार से अगर आप देखें तो ग्लोबलाइजेशन कम होता जा रहा है, डी ग्लोबलाइजेशन की बात हो रही है, जिस प्रकार से ट्रेड वॉर्स हो रहे हैं, जिस प्रकार से पॉलिसी अनसर्टेनिटी आ गई है, है ना, अगर ट्रंप आ जाएंगे वो कुछ नई पॉलिसी बनाएंगे, किस प्रकार का सैंक्शंस लगा सकते हैं, किस प्रकार का ट्रेड वॉर शुरू कर सकते हैं, जियो इकोनॉमिक फ्रैगमेंटेशन हो रहा है, जो ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड में पूरी ग्लोबल इकोनॉमी एकजुट हो गई थी, अब वो अलग अलग खेमों में बढ़ती जा रही है, जिसमें वेस्टर्न वर्ल्ड चाह रहा है कि अब वो चाइना पे रेजिलियंस कम कर, रिलायंस कम करें, फ्रेंड शोरिंग कर रहे हैं, अपने दोस्तों के यहाँ ही वो मैन्युफैक्चरिंग करवाएंगे, सप्लाई चेन्स बनवाएंगे, ऑनशोरिंग कर रहे हैं कि इतना दूर तक हमें सप्लाई चेन्स नहीं एक्सटेंड करना है। यूएस की बात करें तो मेक्सिको तक कर लेंगे। तो इस प्रकार से अगर आप देखें तो ग्लोबल ट्रेड पर इसका बड़ा असर पड़ सकता है। तो इसको हम कैसे नेविगेट करते हैं, जो चाइना प्लस वन हो रहा है उसको हम कैसे अपने फायदे में इस्तेमाल कर सकते हैं। जो चाइना से इन्वेस्टमेंट हटके वियतनाम जा रहा है और आसियान देशों में जा रहा है, वो कैसे हम भारत की ओर ला सकते हैं, ये एक बड़ा चैलेंज होने वाला है। चैलेंज नंबर टू, उनका कहना है कि देखिए आप वर्ल्ड वाइड डेवलपिंग कंट्रीज की अगर हम बात करें ना, तो उन पे डेवलप्ड वर्ल्ड बहुत ज्यादा प्रेशर बना के रखे हैं कि तुम्हारा कार्बन टारगेट्स मजा नहीं आ रहा है ना। वो कहते क्या है कि कार्बन टारगेट्स आपके एम्बिशियस नहीं है, लेकिन भाई वो गरीब इकोनॉमी है, उसको ग्रो भी तो करना है। तुम अपना पर कैपिटा इनकम देखो, उसका पर कैपिटा इनकम देखो, तुम अपना पर कैपिटा कार्बन एमिशन देखो और उस डेवलपिंग कंट्री का, इंडिया का, नाइजीरिया का पर carbon per capita carbon emission देखो, तो जमीन आसमान का अंतर है। उसके बावजूद भी भारत जैसी इकोनॉमी पे प्रेशर बनाया जा रहा है कि आप अपने कार्बन टारगेट्स को एम्बिशियस करें। मजबूरन भारत की भी अगर हम बात करें तो हमने भी एक प्लेज लिया है कि 2070 तक हम रिन्यूएबल एनर्जी पर शिफ्ट कर जाएंगे। अब दोस्तों उनका कहना है कि ये एक ट्रेड ऑफ है, एक तरफ तो आपको इकोनॉमिक ग्रोथ भी अपनी करवानी है, अब कोयला तो चाहिए, बिजली तो चाहिए, जो कोयले से सस्ते में बनेगा वो भी इंपॉर्टेंट है, और दूसरे तरफ ये आपकी एनर्जी सिक्योरिटी भी देती है, और दूसरे तरफ एनर्जी ट्रांजिशन भी करना है। तो ये एक ट्रेड ऑफ है, इसमें आप कैसे बैलेंस करते हो, कैसे आप अपनी इकोनॉमी को ग्रो करवाते हो, एट द सेम टाइम अपनी इकोनॉमी को डीकार्बनाइज करते हुए ग्रो कराओ और एनर्जी सिक्योरिटी भी अचीव कर लो। ये एक चैलेंज होने वाला है और इसके कई डायमेंशंस हैं। ये जो ग्रीन इकोनॉमी की तरफ मूव करना है उसके जियोपॉलिटिकल रैमिफिकेशंस भी हैं। अब सऊदी अरेबिया, यूएई जैसी जो इकोनॉमी है जो तेल पर चलती है, उसका क्या होगा, वो किस प्रकार से मूव करते हैं। टेक्नोलॉजिकल रैमिफिकेशन से जो ग्रीन इकोनॉमी आ रही है उसमें ग्रीन हाइड्रोजन की बात कर लें या नए सोलर पैनल्स आ रहे हैं जो हाईली एफिशिएंट हैं, तो उसमें वो टेक्नोलॉजी ट्रांसफर की भी बात है। साथ ही साथ सरकार को खर्चा करना होगा, fiscal, economic, social policy actions बहुत सारे हैं, पैसा भी तो लगेगा, नया आपको एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है, तो वो कैसे आप अचीव करोगे, ये भी एक बड़ा चैलेंज होने वाला है। तीसरे चैलेंज की बात करते हैं, वो कहते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है। उनका कहना है कि देखिए दुनिया भर में जो गवर्नमेंट्स हैं वो काफी ज्यादा चिंतित हैं क्योंकि एआई का असर एम्प्लॉयमेंट पर पड़ेगा, स्पेशली सर्विसेज सेक्टर पर। ऑलरेडी इसकी बात करें तो मैं जैसे आपको एक सर्विस देता हूं यूट्यूब में वीडियो बना के, आजकल सुना है काफी मधुर आवाज में लोग एआई से ही आवाज निकलवा रहे हैं, तो क्या होगा मेरे जैसे यूट्यूबर्स का? तो वही बात वो कह रहे हैं कि देखिए भारत की जो जीडीपी है 50% सर्विसेज सेक्टर से आती है। उनका कहना है कि देखिए आईएमएफ का एक पेपर है जिसके अंतर्गत 40% ऑफ ग्लोबल एम्प्लॉयमेंट आज एआई से एक्सपोज्ड है।
साथ ही साथ उनका कहना है कि उस आईएमएफ के पेपर में कि हाँ, हम मानते हैं एआई के आने से कॉम्प्लीमेंटैरिटी है कि हो सकता है कि जैसे मैं अपना कुछ काम चैट जीपीटी से करवा लूं, लेकिन ये क्या हुआ कॉम्प्लीमेंटैरिटी की मैं डिस्प्लेस नहीं हो रहा, मेरा कुछ काम मेरे लिए चैट जीपीटी करके दे दे रहा है, लेकिन रिस्क ऑफ डिस्प्लेसमेंट भी साथ में एग्जिस्ट करता है कि मेरे जगह एक एआई आ जाता है जो कि उसको मैं चैट जीपीटी से ही खाली उसको मैं बोल देता हूँ ये न्यूज़ पढ़ लो, चैट जीपीटी पूरा पीपीटी वगैरह बना के दे देता है। फिर मैं खाली एक बड़ा एक बैठा हुआ कोई आदमी है वो क्या करता है कि आवाज़ निकलवाने के लिए एआई का एक टूल है जो आवाज़ भी निकाल देता है और आपके लिए सुंदर सुंदर स्लाइड बना देता है, अलग अलग चीज़ें बना देता है, एनिमेशन कर देता है और वीडियो भी डायरेक्टली यूट्यूब में डाल देता है। तो इस प्रकार से कहीं ना कहीं डिस्प्लेसमेंट का भी असर है। तो उनका कहना है कि जो भारत जैसी डेवलपिंग इकॉनमीज हैं उनको कहीं ना कहीं अपने लेबर फोर्स को डिजिटली स्किल्ड करना पड़ेगा, उनको ऐसा बनाना पड़ेगा कि वो एआई के पोटेंशियल को इस्तेमाल करना सीखें, चैट जीपीटी या अलग जो भी टूल हो उसको यूज कर पाए, ना कि वो बन जाए जो कि उनको डिस्प्लेस कर दे, उनको हटा दे। तो उनको इस प्रकार से हमें टैलेंट पूल को भी कहीं ना कहीं मजबूत करना होगा। चैलेंज नंबर फोर वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि देखिए भैया आज के टाइम में जो स्किल्ड वर्कफोर्स है उसको हमको लेकर के आना होगा भारत में। हमारा जो वर्कफोर्स है उसको इंडस्ट्री के अनुसार हमको ओरिएंट करना होगा। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ जो वर्किंग पॉपुलेशन है उस पर ही काम करने की आवश्यकता नहीं है। जब स्कूल में बच्चा है उस वक्त जो उसको हम पढ़ा रहे हैं वो लर्निंग आउटकम उसके उम्र के अनुसार अप्रोप्रिएट हो। साथ ही साथ जो पॉपुलेशन है उसको हम हेल्दी बनाएं, फिट बनाएं, क्योंकि हेल्दी एजुकेटेड स्किल्ड पॉपुलेशन होगा तो ही तो वो इकोनॉमिकली प्रोडक्टिव वर्कफोर्स होगा। तो दोस्तों ये चार चैलेंज थे। अब यहाँ पे आप कहेंगे ये तो बड़ा आपने निराश कर दिया, कैसे होगा सात ट्रिलियन का इकोनॉमी। दोस्तों उससे अधिक करना है, क्योंकि उन्होंने कहा कि देखिए बहुत सारे हमारे अचीवमेंट्स हैं, हम राइट ट्रैक पे हैं। उनका कहना है देखिए female labour force participation rate 2017-18 में 23% थी, वो बढ़ के बस कुछ सालों में 37% हो गई है। Female gross enrolment ratio secondary schools में डबल से अधिक हुआ है। 2005 में 24.5% था, वो 2022 में 58.2% है। हायर एजुकेशन में भी जो फीमेल हैं वो चार गुना हुई है। 2001 में 6.7% था, आज 27.9% है। हायर एजुकेशन कॉलेज की बात हो रही है। इसके सिवा भारत में जो इन्वेस्टर हैं उनकी रुचि बढ़ती जा रही है। इक्विटी मार्केट देखिए उसमें जो पैसा आ रहा है वो बहुत ज्यादा आ रहा है। इतना ही नहीं, आप देख सकते हैं इंडिया का जो बॉन्ड मार्केट है उसमें भी इन्वेस्टर बहुत ज्यादा इंटरेस्ट ले रहा है। जेपी मॉर्गन ने इंडिया के सोवरेन बॉन्ड्स को इमर्जिंग मार्केट बॉन्ड इंडेक्स में इंट्रोड्यूस कर दिया है, जिसके बाद अगर आप देखें तो जो गवर्नमेंट बोरोइंग है वो अब इन विदेशियों के द्वारा फुलफिल हो जाएगी, वो हमारे गवर्नमेंट बॉन्ड्स खरीद लेंगे। तो नतीजन क्या होगा, जो गवर्नमेंट भारत से पैसा उठाती थी उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी। कारण इससे क्या होता है, क्राउडिंग आउट इफेक्ट हो जाता था। जब सरकार भारत के ही इकोनॉमी का पैसा उठा के अपने अलग-अलग एक्सपेंडिचर्स को अंजाम देती थी तो जो भारत का प्राइवेट सेक्टर था उसके पास लेने के लिए पैसा नहीं बचता था, वो हायर इंटरेस्ट में पैसा लेता था। लेकिन अब गवर्नमेंट को पैसा दुनिया भर का विदेशी जो इन्वेस्टर्स हैं वो देंगे, तो भारत के प्राइवेट सेक्टर के पास भारत का पैसा इजीली अवेलेबल होगा। गवर्नमेंट बोरोइंग कुछ ना कुछ अब देखें तो इस प्रकार से Indian economy में कम होती हुई दिखेगी। इसके सिवा जो पब्लिक सेक्टर में जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, जो सरकार कैपिटल क्रिएशन में खर्च करती है, रोड बना रही है, ब्रिज बना रही है, अलग-अलग चीजें, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रही है, एयरपोर्ट बन रहा है, वो अगर आप देखें तो 2015 में 5.6 लाख करोड़ था, 2024 में ये 18.6 लाख करोड़ है, जो कि बहुत बड़ा इंप्रूवमेंट है। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर भी हो रहा है। ये कैपिटल आज नहीं, लेकिन हाँ 5 साल बाद जब ये इंफ्रास्ट्रक्चर बन जाएगा इसका फायदा हमको होता हुआ दिखेगा। तो इस वजह से इंडिया राइट ट्रैक पे है और 2030 तक 7 ट्रिलियन इकोनॉमी का सपना हमारा पूरा होता हुआ दिख रहा है और उसके बाद काफी आगे भी हमें जाना है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी और अगर आप चाहें तो हमें आर्थिक रूप से सपोर्ट कर सकते हैं। ये हमारा यूपीआई क्यूआर कोड है, इसको आप स्कैन कर सकते हैं अपने जी पे, फोन पे के द्वारा। आप अपनी आर्थिक क्षमता के अनुसार हमें सपोर्ट कर सकते हैं। ये हमारा, अगर आप विदेश में हैं तो पेपैल के माध्यम से भी हमें सपोर्ट कर सकते हैं। अगर आप आर्थिक रूप से हमें सपोर्ट नहीं कर पाते तो कोई बात नहीं, आपके लिए और हमारे लिए आपका सबसे बड़ा आशीर्वाद हमारे लिए यही है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और सिर्फ इतना ही नहीं, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये चैनल आप पहुंचाएं। ये हमारे लिए आपका सबसे बड़ा आशीर्वाद होगा। तो मेक श्योर आप सब्सक्राइब बटन जरूर दबाएं।